हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल LNMU CAFE में। आज के वीडियो में lalitnarayanmithilauniversity Part 1 Geography Subsidiary के कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने वाला हूं, जो आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये Geography Subsidiary का सेकेंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताया हूँ। अगर आप वो वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख लीजिएगा। तो चलिए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, प्लेट विवर्तनिकी का प्रतिपादन किसने किया? प्लेट विवर्तनिकी का प्रतिपादन टूजो विल्सन ने किया। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, टूजो विल्सन। नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्वालामुखी की उत्पत्ति का प्रमुख कारण है? ज्वालामुखी की उत्पत्ति का कारण भूगर्भ में ताप वृद्धि है, गैसों का फैलाव भी है, लावा की उत्पत्ति ये भी एक कारण है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व के प्रमुख ज्वालामुखियों में सर्वाधिक ऊंचा ज्वालामुखी है? विश्व के प्रमुख ज्वालामुखियों में सबसे ऊंचा ज्वालामुखी अस्ट्रम्बोली है। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, अस्ट्रम्बोली। अस्ट्रम्बोली यह एक सक्रिय ज्वालामुखी है। यह इटली के उत्तर में लिपरी द्वीप पर स्थित है। इसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है? विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी अंटोफाला है। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, अंटोफाला। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा नवीन मोड़दार पर्वत है? हिमालय। हिमालय जो है ये नवीन मोड़दार पर्वत है। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, हिमालय। क्वेश्चन नंबर सिक्स, उत्तरी अमेरिका में स्थित अपलेशियन पर्वत किस श्रेणी का पर्वत है? अपलेशियन पर्वत पर्वत तंत्र श्रेणी का पर्वत है। ऑप्शन बी हो जाएगा, पर्वत तंत्र। निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत मोड़दार पर्वतों की श्रेणी में नहीं आता है? मोड़दार पर्वतों की श्रेणी में आल्प्स पर्वत आता है, हिमालय भी आता है, इंडीज पर्वत भी आता है, ब्लैक फॉरेस्ट ये मोड़दार पर्वतों की श्रेणी में नहीं आता है। ऑप्शन डी से सही उत्तर हो जाएगा ब्लैक फॉरेस्ट। ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत जर्मनी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्वत श्रेणी के सबसे ऊंचे भाग को कहते हैं? पर्वत श्रेणी के सबसे ऊंचे भाग को पर्वत शिखर कहते हैं। ऑप्शन सी हो जाएगा पर्वत शिखर। अगला क्वेश्चन देखिए, ज्वालामुखी का ऊपरी भाग जहां से लावा बाहर निकलता है क्या कहलाता है? क्रेटर कहलाता है। ऑप्शन सी हो जाएगा क्रेटर। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, आपके एक लाइक से मेरा मोटिवेशन बना रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यू आकार की घाटी का निर्माण कहाँ होता है?
यू आकार की घाटी का निर्माण हिमानी क्षेत्र में होता है। ऑप्शन बी हो जाएगा हिमानी क्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन, समुद्र तटीय क्षेत्र में बांध जैसी आकृति को क्या कहते हैं? समुद्र तटीय क्षेत्र में बांध जैसी आकृति को तटीय मेहराब कहते हैं। ऑप्शन ए हो जाएगा तटीय मेहराब। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ओजोन परत के ह्रास का कारण कौन गैस है? ओजोन परत के ह्रास का कारण क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। ऑप्शन सी हो जाएगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ओजोन परत में हो रहे क्षरण के लिए क्लोरोफ्लोरोकार्बन मुख्य रूप से जिम्मेदार है। ओजोन पृथ्वी के वायुमंडल की एक परत है। ओजोन परत के कारण ही धरती पर जीवन संभव है। यह सूर्य से आने वाले पैराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है, जो पृथ्वी पर जीवन के लिए हानिकारक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महासागरों को तापमान की प्राप्ति कैसे होती है? महासागरों को तापमान की प्राप्ति सूर्य से होती है। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा सूर्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से दो धाराओं के मिलने से सबसे अधिक कोहरा उठता है? गल्फ स्ट्रीम व लेब्राडोर के मिलने से सबसे अधिक कोहरा उठता है। ऑप्शन सी हो जाएगा गल्फ स्ट्रीम व लेब्राडोर। नेक्स्ट क्वेश्चन, गंगा सिंधु का मैदान कहाँ है? गंगा सिंधु का मैदान भारत में स्थित है। ऑप्शन बी हो जाएगा भारत में। दोस्तों इससे पहले चैनल पर BA part one history honours, geography honours, political science honours का important objective and subjective question बताया हूं। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके अपने ऑनर्स पेपर का इंपोर्टेंट सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन पवन द्वारा नहीं बनता है? गारा ये पवन के द्वारा बनता है, भू स्तंभ भी पवन के द्वारा बनता है, जीवगेन भी पवन के द्वारा बनता है, बालू का स्तूप ये पवन के द्वारा नहीं बनता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा बालू का स्तूप। नेक्स्ट क्वेश्चन, फियोर्ड निम्न में से कहाँ नहीं पाए जाते हैं? फियोर्ड चिली में नहीं पाए जाते हैं। ऑप्शन डी हो जाएगा चिली में। अगला क्वेश्चन, भूकंप मापी यंत्र कहलाता है? भूकंप मापी यंत्र सिस्मोग्राफ कहलाता है। ऑप्शन सी हो जाएगा सिस्मोग्राफ। निम्नलिखित में से कौन सा चीनी का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है? चीनी का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक महाराष्ट्र है। ऑप्शन ए हो जाएगा। चीनी के उत्पादन में प्रथम राज्य उत्तर प्रदेश है, दूसरा राज्य महाराष्ट्र है। कपास के उत्पादन में गुजरात प्रथम राज्य है। गेहूं के उत्पादन में उत्तर प्रदेश प्रथम राज्य है। धान के उत्पादन में पश्चिम बंगाल प्रथम राज्य है। गन्ने के उत्पादन में यूपी प्रथम राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लौह अयस्क, तांबा एवं सोना क्या है? धात्विक खनिज है। ऑप्शन ए हो जाएगा, ये सभी धात्विक खनिज है। क्वेश्चन नंबर 21, उस पवन का नाम बताइए जो मौसम के अनुसार अपनी प्रवाह दिशा बदल देती है। मानसून पवने, ऑप्शन सी हो जाएगा मानसून।
चिनुक हवाएं पाई जाती है। चिनुक हवाएं उत्तरी अमेरिका में पाई जाती है। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, उत्तरी अमेरिका में। दोस्तों अगर आपका Geography Subsidiary के अलावा जैसे हिस्ट्री Subsidiary, पॉलिटिकल साइंस अगर है तो उसका भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बता दिया हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप अपने सब्सिडरी पेपर का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख लीजिएगा। इसके अलावा जैसे 50 मार्क्स हिंदी, 100 मार्क्स हिंदी, 50 मार्क्स मैथिली का भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताया हूँ, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी पर आने वाली ऊर्जा कहलाती है। पृथ्वी पर आने वाली ऊर्जा सौर्यामित ताप कहलाती है। ऑप्शन सी हो जाएगा सौर्यामित ताप। अगला क्वेश्चन, वायुमंडल का सर्वाधिक भाग कहाँ स्थित है? वायुमंडल का सर्वाधिक भाग परिवर्तन मंडल में स्थित है। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, परिवर्तन मंडल में स्थित है। वायुमंडल के निचले भाग को क्षोभ मंडल कहते हैं और वायुमंडल के ऊपरी भाग को समताप मंडल कहते हैं। ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है, एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सकता है। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद पहली औद्योगिक नीति कब लागू हुई? स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद पहली औद्योगिक नीति 1948 में लागू हुई। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। आज़ादी के बाद पहली औद्योगिक नीति 6 अप्रैल 1948 ईस्वी को तत्कालीन केंद्रीय उद्योग मंत्री श्यामा प्रसाद मुखर्जी द्वारा लगाई गई थी। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। लोहा तथा इस्पात कारखाना सर्वप्रथम कहाँ लगाया गया? पश्चिम बंगाल में। ऑप्शन बी हो जाएगा। 1918 ईस्वी में पश्चिम बंगाल के हीरापुर नामक स्थान पर सर्वप्रथम लोहा तथा इस्पात कारखाना लगाया गया था। गन्ने का मूल स्थान कौन सा देश है? गन्ने का मूल स्थान भारत है। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, भारत। अगर आपसे पूछे गन्ने के उत्पादन में अग्रणी राज्य, भारत का अग्रणी राज्य कौन सा है, तो उत्तर प्रदेश एक नंबर पर आता है गन्ने के उत्पादन में। कागज का प्रमुख उत्पादक राज्य कौन सा है? कागज का प्रमुख उत्पादक राज्य पश्चिम बंगाल है। ऑप्शन ए हो जाएगा पश्चिम बंगाल। और धान के मामले में भी प्रथम राज्य है पश्चिम बंगाल। भारत में चीनी मिलों की संख्या कितनी है? भारत में चीनी मिलों की संख्या टोटल 506 है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा 506। और चीनी के मामले में प्रथम राज्य उत्तर प्रदेश है और दूसरा राज्य महाराष्ट्र है। Tata iron and steel company कहाँ पर स्थित है? Tata iron and steel company Jamshedpur में स्थित है। इसकी स्थापना 1907 ईस्वी में की गई थी। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा जमशेदपुर में।
भारत में सर्वप्रथम सूती वस्त्र उद्योग कहाँ शुरू हुआ? भारत में सबसे पहले सूती वस्त्र उद्योग मुंबई में शुरू हुआ। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, मुंबई में। दोस्तों अगर आप ये पीडीएफ लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा। प्रथम पंचवर्षीय योजना कब लागू हुई? प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन में लागू हुई। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। भारत ने प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के समाजवादी प्रभाव के तहत स्वतंत्रता के तुरंत बाद उन्नीस सौ इक्यावन में अपनी पहली पंचवर्षीय योजना शुरू की। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत वेगनर ने प्रतिपादित किया। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, वेगनर। अगला क्वेश्चन, हिमालय किस पर्वत, हिमालय किस प्रकार का पर्वत है? तो ये जो हिमालय जो है ये वलित पर्वत है। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, वलित पर्वत। अरावली किस प्रकार का पर्वत है? अरावली भी वलित पर्वत है। ऑप्शन ए हो जाएगा, वलित पर्वत। निम्नांकित में किसके द्वारा वलन होता है? संपीड़न के द्वारा वलन होता है। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, संपीड़न। किस सर्वेक्षण के द्वारा हमें भू संतुलन की जानकारी हो सकी? भूगणितीय सर्वेक्षण के द्वारा। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, भूगणितीय सर्वेक्षण के द्वारा। सुएस ने पृथ्वी की आंतरिक संरचना को कितने भागों में विभक्त किया? सुएस ने पृथ्वी की आंतरिक संरचना को कितने भागों में विभक्त किया? तीन भागों में। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, तीन भागों में विभक्त किया। पृथ्वी का औसत घनत्व क्या है? पृथ्वी का औसत घनत्व 5.5 है। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, 5.5। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नांकित में किसके द्वारा भ्रंश होता है? ऑप्शन में है तनाव बल, वायु राशि, ज्वार, खारापन। निम्नांकित में किसके द्वारा भ्रंश होता है? तनाव बल के द्वारा भ्रंश होता है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, तनाव बल। दोस्तों आज के वीडियो में 40 क्वेश्चन रहने देता हूं, नहीं तो वीडियो लेंदी हो जाएगा। ये Geography Subsidiary का दूसरा वीडियो है, पहला वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं या चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप देख लीजिएगा। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताइए। क्या वीडियो आपको अच्छा लगा या लगता है कि ये वीडियो आपके साथ साथ आपके उन फ्रेंड्स को भी हेल्प कर सकता है, तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिए। अगर कोई डाउट है या कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं कोशिश करूंगा जल्दी रिप्लाई करने का। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।